कि CO2 air pistol कैसा दिखता है और real weapon कैसा दिखता है तके real weapon के लिए आपको arms license की जुरूद है और CO2 air pistol में आपका cylinder से चलता है और CO2 air pistol के लिए आपको license की कोई जुरूद नहीं है जिहां आप इसकी look देखिए ये 2 inch का बिलकुल next to new देखना चाहते हैं तो ये 3 inch barrel है उसके बाद हम आपके लिए लिए मैगनम जी हां आपके लिए पुरा गोलियों का बजार लगा है ये 32 बोर की imported गोली है M29 3 inch barrel Smith & Wesson का air revolver हम आपको दोनों weapons का दिखाएंगे तो हो सकता है आपको air revolver जादा अच्छा लग रहा हो हो सकता है आपको real revolver जादा अच्छा लग रहा हो air revolver होने के बाद भी unloaded कैसे ये खाली shells है इसमें अंदर से hollow होता है और इसमें हम steel BBs यूज़ करते हैं Smith & Wesson का इसमें logo दिया हुआ है ये model number है Smith & Wesson brand name भी लिखा हुआ है इसमें CO2 cylinder लगता है जो कि यहां से खुलता है अगर हम इसका आपको stop खोल के दिखाएं grape खोल के दिखाएं तो यहां पे CO2 cylinder लगता है इसकी sights को भी adjust कर सकते हैं इसकी आवाज असली से थोड़ी सी कम आती है Hello guys, welcome to Sharda Ganaos Sharda Ganaos में आपका बहुत बात स्वागत है हम आपके लिए जैसे हमने Barretta का comparison दिखाया था ऐसे ही एक बहुत ही renowned brand name है Smith & Wesson तो हम Smith & Wesson का भी आपके लिए comparison लेके आ गए है कि CO2 air pistol कैसा दिखता है और real weapon कैसा दिखता है सबसे important हमने आपको बता दिया था कि real weapon के लिए आपको arms license की जुरूद है और real weapon में bullet गोली चलती है और CO2 air pistol में आपका cylinder से चलता है और CO2 air pistol के लिए आपको license की कोई जुरूद नहीं है जी हाँ अब आप थोड़ा सा आगे आईए आगे आके आपको हम दिखाते हैं कि हमने आपके लिए क्या-क्या रखा हुआ है यह smithan version है 0.32 32 बोर में यह smithan version है magnum में और यह भी smithan version है 0.32 बोर में तो हम आपके लिए 2-inch barrel 3-inch barrel और 4-inch barrel सारी आपके लिए लेके आए हैं अगर किसी के बास license है और वो smithan version का imported made in USA का revolver लिना चाहता है तो वो यहाँ पे आ सकता है यह आप इसकी लुक देखिए यह 2-inch का बिलकुल next to new मतलब कि बहुत ही बहतरीन condition में बिलकुल नई जैसी condition में revolver है 2-inch barrel में बहुत ही प्यारी finish में है यह side opening होता है मतलब कि यह side में खुलता है इससे six shot होते हैं छे गुलियां आती है यह सारे weapon empty है इनमें कोई bullets नहीं है और हम आपको अब 3-inch barrel भी दिखा देते हैं जी हां 3-inch barrel अगर आप देखना चाहते हैं तो यह 3-inch barrel है 3-inch barrel की भी condition बहुत ही लाजवाब है बहुत ही अच्छी है यह आप देख सकते हैं और यह भी six shot है मतलब इसमें भी 6 गुलियां आती हैं यह आप देख सकते हैं बहुत ही smooth finish के साथ है और यह चलाने में बहुत ही ज़्यादा smooth होता है और सबसे बड़ा plus point की यह full metal का revolver है full metal मतलब इसमें alloy वगएरा कुछ नहीं होता यह full steel body से बना हुआ होता है उसके बाद हम आपके लिए लिए क्या हैं magnum जी हाँ magnum यह size देखता है यह magnum की वाली feel आ जाती है तो यह कुछ और नहीं यह 357 magnum नहीं यह 44 magnum नहीं यह लाए हम आपके लिए 32 magnum 32 magnum का मतलब आपके पास बहुत सारी option आ जाएगी अगर आपने normal 32 की short वाली गोली चलानी है तो भी चला सकते हैं अगर आपने 32 की Indian Ordenance Factory की गोली चलानी है तो भी चला सकते हैं अगर आपने 32 की imported गोली चलानी है मतलब जैसे हमने आपके आपके लिए पूरा गोलीों का बजार लगा है यह 32 बोर की imported गोली है revolver की यह भी हम आपको wholesale price पे कोई डीला लेना चाहिए तो बहुत बढ़िया price पे दे सकते हैं तो हम अपनी बात में वापस आते हैं 32 बोर की imported गोली चलाना चाहिए तो भी चला सकते हैं और अगर आप चाहिए कि मुझे बहुत ज़्यादा powerful गोली चाहिए तो आप 32 मैगनम की भी गोली चला सकते हैं तो 32 मैगनम की भी गोली चलेगी 32 मैगनम hollow point की भी चलेगी normal 32 hollow point की भी चलेगी मतलब इतनी वराइटी की गोली और वो भी सिरफ एक चेंबर में तो ये तो कमाल हो जाएगा इस चेंबर में आपको ये सारी तरह की गोली चलेगी बहुती स्पेशल रिवॉल्वर है ये आप इसकी पीछे से भी लुक देख सकते हैं बहुती प्यारा फ्रेम है ये और हाथ में पकड़ने के बाद मज़ा आजाते है कि यार कोई वेपन आपने अपने हाथ में पकड़ा हुआ है क्या बद ये बात है और वो लोग जिनके पास लाइसन्स नहीं है और वो भी ये मज़े लेना चाते हैं शूटिंग प्राक्टिस करना चाते हैं और या अपनी सेल्फ डिफेंस करना चाते हैं तो उनके लिए भी आ गया है स्मिथन वेसन स्मिथन वेसन का रिवॉल्वर एर रिवॉल्वर स्मिथन वेसन का एर रिवॉल्वर ये हमने real weapons के साथ रखा हुआ है ताकि आपको इसका look and feel और आप compare कर सकें जी हाँ अगर हम आपको दोनों weapons का दिखाएंगे तो हो सकता है आपको air revolver जाद अच्छा लग रहा हो हो सकता है आपको real revolver जाद अच्छा लग रहा हो लेकिन दोनों की finish बहुत ही प्यारी और बहुत ही classy है अब मैं आपको दिखाऊंगा कि इसके अंदर गोलिया कैसे पड़ी है भाई आभी तो आप कह रहे थे कि इसमें से सारे unloaded है जी हाँ बिल्कुल सही कहा रहा था यह सारे unloaded है किसी में कोई बुलेट नहीं है और यह भी unloaded है air revolver होने के बाद भी unloaded कैसे वो ऐसे कि हम इसका जब chamber निकालेंगे तो यह जो bullets आपको दिख रही है यह basically real bullets नहीं है यह empty shells हैं empty shells का मतलब कि यह खाली shells हैं इसमें अंदर से hollow होता है और इसमें हम steel bb's use करते हैं जैसे आपने हमारी और वीडियो में दिखा होगा जो steel bb's हम air revolvers में air pistol में use करते हैं वो ही steel bb's इसमें press करनी है बट यह look alike मतलब देखने वाले को पता नहीं चलता कि यह air है यह क्या है तो यह air revolver है बहुत ही बहतरीन finish में आप से सिरफ एक ही request है कि यह सब weapons का आपने कभी misuse नहीं करना आपने shooting practice में या अपने self defense में यह use करना है that's it जहां पर भी government allow करती है उसके अलावा आपने कभी भी इससे कोई misuse नहीं करना यह हमारी आप से special request है तो यह आप देख सकते हैं यह वही Smith & Wesson company का है आप आगया के देखिए यह Smith & Wesson का इसमें logo दिया हुआ है यह model number है यह Smith & Wesson brand name भी लिखा हुआ है इसमें wooden finish grip है मतलब यह जो actual real weapon जो आप साथ में पड़ा हुआ देख रहे हैं उसकी और इसकी feel और finish बिल्कुल similar है तो जिसके पास license नहीं है वो air pistol ले सकता है Smith & Wesson ले सकता है यह अभी खाली है इसमें CO2 cylinder लगता है अगर हम आपको इसके features बताएं तो यह button दबाके इसकी जो chamber है वो भार आता है इसमें हम एक-एक BBs हम press करेंगे उसके बाद इसमें CO2 cylinder लगता है जो कि यहां से खुलता है अगर हम इसका आपको stock खोल के दिखाएं ग्रिप खोल के दिखाएं तो यहां पे CO2 cylinder लगता है और CO2 cylinder को tight करने के लिए allen की आपको अलग से लेके चलने के जुरत नहीं है इसकी grip में ही allen की होती है तो और यह concealed होता है मतलब आपने cylinder लोड कर दिया बट सामने वाले को नहीं पता कि इसमें cylinder है तो यह concealed हो गया बहुत ही प्यारी finish में है adjustable sites है मतलब आप इसकी sites को भी adjust कर सकते हैं aiming करने के लिए बहुत ही बहुत ही बहुत ही अच्छा है और अगर आप लॉक लगाना चाहते हैं तो इसको आप पीछे कर देंगे तो यह लॉक हो जाएगा अब यह फाय करेगा इसकी अवाज असली से थोड़ी सी कम आती है बट यह बहुत ही प्यारा बहुत ही प्यारी finish में है अगर आपको इससे थोड़ा सा छोटे size का चाहिए किसी और brand का चाहिए किसी और color में चाहिए तो वो भी हमारे पास available है आप नीचे दिये हुए number पे contact कर सकते हैं तो हमने यह co2 cylinders है आपको co2 बनाया भी हुआ हमने co2 आपके लिए और यह imported bullets है जो की हमारे पास शार्दा गना उससे परचेस कर सकते हैं लेकिन वो ही जिसके पास license हो अगर इन तीनों weapons की query करनी है तो नीचे दिया हुए real gun के number पे call करिएगा या message करिएगा और अगर आपने air gun क की inquiry करनी है तो उसके लिए एक और number दिया हुआ है आप उस पर inquiry करिएगा तो अगर आप इंडिया में कहीं पर भी रहते हैं for example अगर आप बंबे में बैंगलोर में कहीं भी रहते हैं तो आप यह weapon हमारे से air pistol खरी सकते हैं और हमारी online website भी है www.shardagunhouse.com जहां पर एयर आप कमेंट में करके बताइए कि आपको हमारी comparison की वीडियो अच्छी लगती है या नहीं अच्छी लगती है अगर आपको अच्छी लगती है तो हम और जितने तरह के brands आते हैं उन सबका भी comparison आपके लिए लेके आएंगे और आपको बड़िया से बड़िया वीडियो जैसे ही नहीं वीडियो आती है तो आपको नोटिफिकेशन आदे थाइंक यू